Hello Dosto, Active Academy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। अपन जो UP Police में प्रवेश के आए हुए क्वेश्चन पेपर हैं उनको डिस्कशन करने के लिए, उनको पढ़ने के लिए जो श्रृंखला चलाई हुई है, ठीक है, उस श्रृंखला को आगे बढ़ा रहे हैं। तो अपना जो है नेक्स्ट जो श्रृंखला लेके आए हैं उसमें अपना जो है पहला क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में इस समय कितनी अनुसूचियां हैं? तो भारतीय संविधान में दोस्तों जब संविधान अपना लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, उस समय पे भारतीय संविधान में केवल जो है आठ अनुसूचियां थी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद जो है धीरे धीरे इसके अंदर अनुसूचियां शामिल कर ली गई हैं और इसके अंदर चार अनुसूचियां और इसमें शामिल की गई हैं। तो यहाँ पे अभी वर्तमान में अपने पास भारतीय जो संविधान है उसके अंदर इस समय जो है टोटल बारह अनुसूचियां इसमें शामिल हैं दोस्तों। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में उल्लिखित नहीं है? तो ये जो छठी अनुसूची है दोस्तों, छठी जो अपने पास छठी जो अपने पास जो अनुसूची है उसमें दोस्तों पूर्वी राज्यों के बारे में बताया गया है। जो पूर्वी राज्य हैं उनमें से कौन से कौन से राज्य अपने पास उसके अंदर है, असम है, मिजोरम है और उसके अंदर अपने पास त्रिपुरा है, उनके बारे में इसमें बताया गया है उन ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो है नागालैंड है वो इस अनुसूची में शामिल नहीं है, छठी अनुसूची में शामिल नहीं है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है नागालैंड होगा। इसके इंपोर्टेंट नोट्स में दे रखा है कि संविधान के अंदर जो 22 भाग हैं, ठीक है, उसमें 12 अनुसूचियां हैं वर्तमान में, और संविधान की अनुसूची नंबर 6 में पूर्वोत्तर के चार जनजातीय क्षेत्रों को, जो जनजातीय क्षेत्र हैं असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम हैं, ठीक है दोस्तों, तो इसके प्रशासनिक उपबंध में नागालैंड शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास, राज्यसभा में भारत के प्रत्येक राज्य के लिए सीटों के आवंटन का भारत के संविधान की किस अनुसूची में उल्लेख किया गया है? सीटों के बंटवारे के बारे में बात कर रहा है यहाँ पे, सीटों के बंटवारे के बात में यहाँ पे बात चल रही है दोस्तों। तो यहाँ पे अपने पास अभी अपने छठी अनुसूची के बारे में पढ़ा था और पांचवी अनुसूची भी जो है वो इन्हीं से जनजातीय क्षेत्रों से संबंधित है, अनुसूचित जनजाति से अनुसूचित अनुसूचित जनजाति से संबंधित है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद आठवीं अनुसूची जो है वो भाषा से संबंधित है दोस्तों। भाषा के बारे में इसमें भारत के अंदर 22 भाषाओं के बारे में इसमें बताया गया है। तो अनुसूची जो चार है वो सीटों के बंटवारे से संबंधित अनुसूची है, अनुसूची नंबर चार इसका राइट ऑप्शन होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, <clears throat> next question अपने पास दे रखा है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की रचना के समय जो है आठवीं अनुसूची में उल्लिखित थी? तो यहाँ पे दोस्तों अपने पास जो ऑप्शन दे रखा है उसमें कौन सी भाषाएं जो है उस समय उपस्थित थी? तो यहाँ पे जो दोस्तों सिंधी जो भाषा है उसको बानवे अनुच्छेद के अंदर बानवे संशोधन संशोधन के अंदर शामिल किया गया था दोस्तों। और अपने पास ये है बोडी और कोंकणी जो भाषाएं हैं इनको 21वें संशोधन में शामिल किया गया था, यानी कि इनको बाद में शामिल इन भाषाओं को किया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन होगा कश्मीर जो है, जो पहले से ही जो अपने देश के संविधान के अंदर शामिल थी, कश्मीरी भाषा अनुसूची आठ के अंदर पहले से ही शामिल थी दोस्तों। राइट ऑप्शन ये होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश की सूची भारत के संविधान की खालिस्तान अनुसूची में उल्लेखित की गई है। तो इसमें बता रखा है दोस्तों अपने देश के अंदर संघ व राज्य क्षेत्र, ठीक है, के बारे में इसमें बताया गया है। तो ये संघ व राज्य क्षेत्र से संबंधित अनुसूची है, संबंधित अनुसूची है अपने पास अनुसूची नंबर एक। अनुसूची फर्स्ट जो है वो दोस्तों जो है वो भारत के संविधान के अंदर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित अनुसूची है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी होगा राइट ऑप्शन दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शपथ और अभिपुष्टि के रूपों का भारत के संविधान की खालिस्तान अनुसूची में उल्लेख किया गया है। तो शपथ से संबंधित अनुसूची है जिसमें न्यायाधीश को, राष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति को, न्यायाधीश को, इनको शपथ कौन दिलाता है? शपथ से संबंधित, इनके शपथ से संबंधित, इनको शपथ से संबंधित जो है अनुसूची कौन सी है? तो इनकी शपथ से संबंधित दोस्तों अनुसूची है अपने पास अनुसूची नंबर तीन है, जिसके अंदर जो है <clears throat> शपथ दिलाई जाती है। चौथी अनुसूची, पहली अनुसूची इसके बारे में अपन पढ़ चुके हैं। तो अनुसूची नंबर तीन जो है उससे संबंधित है अपने पास दोस्तों, शपथ से संबंधित। नेक्स्ट ऑप्शन है अपने पास, जब संविधान को पहली बार अपनाया गया था तब इसमें कितने अनुच्छेद थे दोस्तों? तो जब संविधान को बनाया गया था उस समय भाग थे अपने पास कितने? 22, अनुसूची थी 8 और अपने पास अनुच्छेद थे, अनुच्छेद थे दोस्तों तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद थे उस टाइम पे, और आज भी अपने पास तीन सौ पिचानवे ही अनुच्छेद हैं और 22 भी कितने हैं? भाग हैं। ये वर्तमान में भी इतने ही हैं, वर्तमान के अंदर भी दोस्तों इतने ही हैं। तो यहाँ पे अपने पास राइट ऑप्शन होगा तीन सौ पिचानवे दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, किसके मार्गदर्शन में भारत के संविधान के मूल दस्तावेज में हस्त हस्त निर्मित यानी कि हस्तलिखित यानी कि हाथ से से लिखा गया वे चित्र बनाए गए, ठीक है। किसके द्वारा चित्र बनाए गए थे? तो शांति निकेतन संस्था के, शांति निकेतन जो संस्था है दोस्तों उनके जो चित्रकार थे, प्रसिद्ध चित्रकार थे नंदलाल बोस, ठीक है, जिन्होंने जो है संविधान के 22 भाग हैं तो उनके अंदर प्रत्येक भाग के अंदर स्टार्टिंग के अंदर छोटे-छोटे चित्र जो हैं बनाए हैं, बहुत ही सुंदर चित्र हैं दोस्तों, जो उस संविधान के भाग के बारे में बताते हैं। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा नंदलाल बोस ने यहाँ पे लिखित संविधान के अंदर जो है चित्र बनाने का कार्य किया था, उसको सजाने का कार्य किया था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही वाक्य है? तो है उनके पास केंद्रीय जांच ब्यूरो को तलाशी और जब्ती करने के लिए प्राधिकृत करने का अधिकार है, ठीक है दोस्तों, यानी कि यहाँ पे बता रखा है जो अपने पास केंद्रीय जांच ब्यूरो है, सीबीआई है, उसको तलाशी और जब्ती करने का अधिकार है, तो ये ऑप्शन राइट है दोस्तों इसके अंदर। दूसरा है लोकपाल को भ्रष्टाचार के आरोप से जुड़े सरकारी नौकर के तबादले अथवा निलंबन की सिफारिश करने का अधिकार है। बिल्कुल, लोकपाल जो बिल लाया गया है उसके अंदर जो भ्रष्टाचार के आरोप में जुड़ा हुआ है कोई व्यक्ति लिप्त है उसको पकड़ा जाएगा, ठीक है, उसके आरोप को जो है देखा जाएगा और उसको वहां से जो है पकड़कर उसकी सिफारिश भी की जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास ऑप्शन ए और बी दोनों यहाँ पे राइट ऑप्शन होंगे, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट ऑप्शन होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, संविधान के अनुसार इनमें से कौन सी भारत की राष्ट्रीय भाषा है? तो यहाँ पे इसमें बताया गया है कि भारत के अंदर, भारत में राष्ट्रीय भाषा का जो दर्जा है, राष्ट्रीय भाषा का दर्जा है वो किसी को भी नहीं मिला हुआ है। राष्ट्रीय भाषा भारत के अंदर कोई भी नहीं है। परंतु दोस्तों भारत के अंदर रा, राजभाषा राजभाषा का दर्जा जरूर मिला हुआ है हिंदी को। हिंदी जो है वो भारत के अंदर राजभाषा का दर्जा इसको मिला हुआ है दोस्तों। तो यहाँ पे जो राष्ट्र, यहाँ अपने पास आंसर है, इसमें रखा है भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं है, बिल्कुल सही है। हिंदी और अंग्रेजी इनमें नहीं है, हिंदी है अंग्रेजी है नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों अपने पास जो राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन होगा ए होगा कि भारत की कोई भी राष्ट्रीय भाषा नहीं है, जबकि क्या है राजभाषा हिंदी है, भारत की राजभाषा हिंदी है, परंतु राष्ट्रीय भाषा कोई नहीं है दोस्तों। तो इसके इंपोर्टेंट नोट्स देख लेते हैं। स्वतंत्र भारत में भी स्वतंत्रता के पश्चात राष्ट्रभाषा हिंदी को, राष्ट्रभाषा हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया, राजभाषा का दर्जा प्राप्त है। ठीक है दोस्तों, राजभाषा का दर्जा प्राप्त है, न कि राष्ट्रीय भाषा का दर्जा। ठीक है, तो 14 सितंबर 2000 ना सॉरी 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ही इसको हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया था, इसीलिए 14 सितंबर को है हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे भाग 17 के अंदर जो है 343 से 351 अनुच्छेद के अंदर राजभाषा के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास, यूनाइटेड किंगडम की संसद के कौन से अधिनियम के बारे में कहा जाता है कि वो भारत में उदार तानाशाही और जिम्मेदार सरकार की उत्पत्ति के अंत में अंत को दर्शाता है? यानी कि इनमें से ऐसा कौन सा अनुच्छेद है या सॉरी कौन सा यहाँ पे अधिनियम है जो भारत में उदार तानाशाह और जिम्मेदार सरकार की उत्पत्ति के अंत को दर्शाता है? तो यहाँ पे दोस्तों चेम्सफोर्ड, चेम्सफोर्ड अधिनियम 1919 जो है उसको जो है <clears throat> तानाशाह के लिए उदार और जिम्मेदार जो है अधिनियम माना जाता है। तो यहाँ पे आंसर नंबर सी जो है वो भारत सरकार का अधिनियम है जो 1919 है उसको इसको माना जाता है। तो यहाँ पे इसमें बताया गया है कि 1919 जो है के बारे में कहा जाता है कि भारत में उदार तानाशाह और जिम्मेदार सरकार की उत्पत्ति के अंत को दर्शाता है। ये जो अधिनियम 1919 है इसको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम के नाम से भी इसको जाना जाता है। ठीक है, जिसे सर्वप्रथम उत्तरदायी शासन शब्द का स्पष्ट प्रयोग किया गया था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे यही ऑप्शन राइट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, खालिस्तान को भारत राजतंत्र को समाप्त करने वाला राष्ट्रमंडल का पहला देश बन गया, कब बना? ठीक है, हालांकि इस निर्णय के बावजूद इसने कॉमनवेल्थ की सदस्यता जारी रखी। इसमें देखिए भारत जो है वो राजतंत्र को समाप्त करने का और गणतंत्र बनने का उसको अवसर कब मिला? राजतंत्र से और गणतंत्र भारत कब बना था? तो भारत को जो है गणराज्य जो है कब कहा जाने लगा? तो भारत ने जब संविधान अपनाया, संविधान जब लागू हुआ भारत में उसी तिथि को, यानी कि 26 जनवरी 1950 को जो है भारत जो है राजतंत्र से और गणतंत्र जो है बन गया था। तो यहाँ पे अपना आंसर होगा सी, 26 जनवरी 1950 को जो है भारत राजतंत्र से और गणतंत्र के रूप में बदल चुका था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपने पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान ग्रेनविल ऑस्टिन द्वारा गढ़ा गया एक शब्द है जिसका अर्थ है एक ऐसी व्यवस्था जो मजबूत केंद्रीय सरकार को जन्म देती है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि इससे प्रदेशों की सरकारें जो केंद्रीय नीतियों का कार्यान्वयन करती हैं कमजोर पड़ जाते हैं। उदाहरण स्वरूप भारत, जैसे भारत इसमें बता रखा है। तो यहाँ पे ऐसा कौन सा शब्द है जो ये बताता है कि अपने को कि जो केंद्रीय सरकार है वो मजबूत रहेगी, ठीक है, मजबूत सरकार को जन्म देती है, ठीक है ना। और यहाँ के बारे में बता रखा है, तो यहाँ जो है अपने पास जो है सहायक संघ जो है ये सहायक के बारे में बता रहा है। उसके बाद है दोहरा संघवाद, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास जो आएगा, अपने पास ऑप्शन ए जो है सहकारी संघवाद जो है दोस्तों वो इसका उदाहरण है, जो ये बताता है कि एक मजबूत जो केंद्रीय सरकार जो है वो एक अच्छी सरकार होती है। उसके बारे में इंपॉर्टेंट नोट्स दे रखा है अपने को। इसमें दे रखा है सहकारी संघवाद ग्रेनविल ऑस्टिन द्वारा गढ़ा गया एक शब्द जिसका अर्थ है एक ऐसी व्यवस्था जो कि मजबूत केंद्रीय सरकार को जन्म देती है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि प्रदेशों की सरकारें जो केंद्रीय नीतियों का क्रियान्वयन करती हैं कमजोर पड़ जाएं। यानी कि यहाँ पे केंद्र सरकार को, को मजबूत बनाया गया है, केंद्र सरकार को यहाँ पे मजबूती का दर्जा दिया गया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, भारत के संविधान की मूल हस्तलिखित कॉपी कहाँ रखी गई है? यानी कि भारत की जो संविधान की जो मूल कॉपी है, हस्तलिखित थी वो कॉपी दोस्तों, और उसको वर्तमान में कहाँ रखा गया है? ये कॉपी हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में थी, हिंदी और अंग्रेजी ठीक है, दोनों भाषाओं में थी। तो इसको वर्तमान में जो है दोस्तों संसद भवन की लाइब्रेरी के अंदर मीथेन के पानी के अंदर इसको घोलकर रखा गया है दोस्तों। तो इसके इंपोर्टेंट नोट्स हैं। तो यहाँ पे देखिए भारतीय संविधान की दो प्रतियां लिखी हुई थी अंग्रेजी और हिंदी में, ठीक है, जिसके अंदर जो है अपने को बताया कि 24 जनवरी 1950 को हस्ताक्षर किया गया था, ठीक है। और ये दोनों मूल प्रतियां जो है संसद भवन के पुस्तकालय के अंदर जो है भवन हीलियम के कांच में सुरक्षित हैं, हीलियम से भरे कांच में सुरक्षित रूप से रखी गई हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालिस्तान को वृषभ चक्र और अश्व युक्त सारनाथ का सिंह चतुर्भुज स्तंभ शीर्ष राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में सरकार के द्वारा कब अपनाया गया था दोस्तों? तो इसमें बता रखा है दोस्तों कि अपने देश के अंदर अशोक स्तंभ जो है, अशोक स्तंभ को अपनाया गया, कब अपनाया गया अशोक स्तंभ के बारे में इसमें बता रखा है, जिसके चार क्या होते हैं, सिंह चतुर्भुज स्तंभ शीर्ष, ठीक है। तो यहाँ पे इसमें बता रखा है 26 जनवरी 1950 को जो है अशोक स्तंभ को भारतीय संविधान में अपना लिया गया था, ठीक है दोस्तों। 26 जनवरी 1950 को जो है इस अशोक स्तंभ को भारत के संविधान में अपनाया गया था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान का अनुच्छेद छियासठ किससे संबंधित है दोस्तों? तो अनुच्छेद नंबर अपने पास अनुच्छेद नंबर तिरसठ से लेके दोस्तों, तिरसठ से लेके और अनुच्छेद नंबर जो है अपने पास 68 तक जो है वो सारे के सारे जो है उपराष्ट्रपति से संबंधित हैं, उपराष्ट्रपति से संबंधित हैं दोस्तों, ठीक है। जैसे अनुच्छेद नंबर तिरसठ में राष्ट्रपति के पद के बारे में बताया गया है, ठीक है दोस्तों। यहां से उपराष्ट्रपति के संबंधित अनुच्छेद एक ही है। यहाँ पे अपने पास ऑप्शन नंबर बी जो है उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित अनुच्छेद दे रखा है यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर बी इसके अंदर राइट आंसर होगा। भारत के अटॉर्नी जनरल जो हैं ये अनुच्छेद नंबर अड़सठ के अंदर आते हैं, अठहत्तर के अंदर आते हैं अटॉर्नी जनरल, ठीक है। सदनों की अवधि जो है ये चौरासी के अंदर लगभग आती है, ठीक है। <clears throat> संविधान संसद के बारे में 79 के अंदर आता है दोस्तों। तो यहाँ पे अपने पास जो अनुच्छेद नंबर छियासठ है वो उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित जो है जानकारी देता है दोस्तों। नेक्स्ट अपने पास है, भारतीय संविधान की खालिस्तान भारतीय जनगणना जन गणराज्य की आधिकारिक भाषाओं की सूची प्रदान करती है। तो दोस्तों इसमें बताया कि अपने पास सूची आठ सूची आठ जो है वो भारत के अंदर 22 भाषाओं के बारे में 22 भाषाओं के बारे में अपने को बताती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट होगा। सूची आठ जो है वो 22 भाषाओं के बारे में अपने को बताती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, भारतीय संविधान में कानून बनाने की निर्धारित प्रक्रिया काफी हद तक खालिस्तान के संविधान के द्वारा जारी की गई है दोस्तों। तो यहाँ पे अपने पास बता रखा है दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन की प्रक्रिया, संशोधन की प्रक्रिया ली गई है, ठीक है। उसी तरीके संयुक्त अमेरिका से लिए गए हैं अधिकार, मूल अधिकार अपने यहां से लिए गए हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे अपने पास बता रखे कानून बनाने की निर्धारित प्रक्रिया, तो ये जापान से कानून बनाने की प्रक्रिया, कानून बनाने की विधि जो है वो जापान से ली गई है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर जो है जापान होगा। कानून बनाने की निर्धारित प्रक्रिया यहां से ली गई है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास बता रखा है, भारत की संविधान सभा की संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय के संविधान सभा की जो संघ शक्ति समिति थी दोस्तों, उसके जो अध्यक्ष थे वो जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थे। उसके संघ समिति के अध्यक्ष इनको बनाया गया था। और ये जो है संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष, सभा के सभा के स्थायी अध्यक्ष थे, इनको बनाया गया था दोस्तों, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी को जो है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, भारत के संविधान के मूल दस्तावेज को खालिस्तान के द्वारा हाथ से लिखा गया, मतलब भारत संविधान जो है वो किस व्यक्ति के द्वारा लिखा गया था दोस्तों? तो इससे रिलेटेड पहले भी एक क्वेश्चन आया था जिसमें बताया गया था कि चित्र नंदलाल बोस जी के द्वारा बनाए गए थे, ठीक है, और ये संविधान है वो किसके द्वारा हस्तलिखित किया गया था? तो इससे क्वेश्चन संबंधित अपन ने एक पहले वाली क्लास में भी किया था। तो प्रेम बिहारी नारायण बोस के द्वारा, प्रेम बिहारी नारायण राय जादा के द्वारा हिंदी और इंग्लिश में, हिंदी व अंग्रेजी में इसको हस्तलिखित हस्तलिखित इसको किया गया था, मुद्रित नहीं था ये। संविधान का जो मूल कॉपी है जना, मूल जो है संविधान कॉपी है उस वो मुद्रित नहीं है, मुद्रित नहीं है वो कॉपी, वो कॉपी हाथ से लिखी हुई है दोस्तों, ठीक है, और जिसको सुरक्षित संसद भवन के अंदर जो पुस्तकालय के अंदर रखा गया है दोस्तों। तो आज की क्लास दोस्तों यहीं से समाप्त होती है अपनी। मैं चाहता हूं कि आप जो है UP Police में ज्यादा से ज्यादा सिलेक्शन लें, ठीक है। तो अपनी इन क्लासों का बार-बार रिवीजन करते रहिए, इनको देखते रहिए और अपने चैनल को आगे बढ़ाने के लिए, ताकि हम अच्छे से अच्छे वीडियो बना सकें आपके लिए, सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों।